हेलो गाइस, सब्सक्राइब करें रश्मि व्लॉग यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन प्रेस करें हमारी नई नई रेसिपीज़ देखने के लिए। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बिना गैस चलाए ढेर सारी मैंगो आइसक्रीम, एकदम से सॉफ्ट डिलीशियस, मुँह में जाते घुलने वाली घर पे कैसे तैयार करें और इसे बनाना बहुत ही आसान है और इतनी टेस्टी बनती है कि इसे बनाने के बाद आप मार्केट से लेकर आना तो भूल ही जाएँगे। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। हमारी वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और वीडियो आपको कैसे लगे ये हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो ये है एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट सी, जैसे सॉफ्टी आती है ना वैसी ही बिल्कुल, जो हम क्रीम वाली आइसक्रीम लेके आते हैं ठीक वैसी ही। अब आप देख सकते हो यहाँ पे जमी हुई आइसक्रीम, फैंटास्टिक डिलीशियस। इसे बनाने के लिए मैंने लिए हैं दो पीस मैंगो। इतनी सारी जो गुल्फी आइसक्रीम बनाने के लिए दो पीस आपको मैंगो लेने हैं, छोटे या बड़े आप ले सकते हो। इनको धो करके अच्छे से वॉश करके फिर इनके ऊपर का छिलका उतार दीजिए और आम को छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ लीजिए। तो आप देख सकते हो मैंने दो मैंगो लिए हैं और इस ये जो मैंगो है ना खट्टे मीठे हैं, तो आइसक्रीम भी बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो मैंने आम के टुकड़े तोड़ लिए हैं, दो पीस मैंने लिए हैं पेड़े, ये है केसरिया पेड़े। आ, ये आपके पास अवेलेबल नहीं हो तो आप दूध को गाढ़ा करके केसर डाल करके और गाढ़ा दूध भी मिक्स कर सकते हैं। और सबसे पहले जो आम का टुकड़ा है उनका हम पल्प बनाएंगे। तो आम के छिले हुए टुकड़ों को हमने डाल दिया है और अब इसका, इसके अंदर हम डाल रहे हैं दो पीस पेड़े, उनको भी छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ लेंगे। और उसके बाद मैं डाल रही हूँ मलाई। यहाँ पे हम दूध नहीं डाल रहे हैं, जो दूध के ऊपर की मलाई होती है ना इकट्ठी की हुई, दो दिनों की इकट्ठी की हुई मेरे पास मलाई थी तो मैं वो डाल रही हूँ। और आपके पास पेड़े नहीं है तो आप दूध को गाढ़ा करके वो डाल सकते हैं। और यहाँ पे हम अपनी पसंद के अकॉर्डिंग मीठा डाल देंगे। तो यहाँ पे मैंने लिया सौ ग्राम शुगर, आप देख सकते हो दो पीस आम थे और लगभग दस से दस ग्यारह मुझे आइसक्रीम जमानी है तो इसलिए। तो देखिए ये बिल्कुल से पल्प रेडी है, इसमें पानी का बिल्कुल यूज़ नहीं करना। एक बात आपको बिल्कुल ध्यान रखना है कि अगर आपको सॉफ्ट सॉफ्ट आइसक्रीम चाहिए तो पानी बिल्कुल नहीं होना चाहिए। यहाँ पे मैंने लिया आधा कप क्रीम, व्हिप क्रीम होता है ना जो जिससे हम की केक डेकोरेट करते हैं वो वाला क्रीम है ये। मैंने थोड़ा सा इसको ठंडा होने के लिए फ्रिज में रखा था, ये थोड़ा जम गया पर कोई कोई दिक्कत की बात नहीं है। आप रूम टेम्परेचर पे थोड़ा ठंडा हो ना तो भी ले सकते हो, एकदम रूम टेम्परेचर पे नहीं होना चाहिए और ठंडा चाहिए हमें व्हिप क्रीम। तो ये थोड़ा ज़्यादा ठंडा हो गया है पर कोई दिक्कत की बात नहीं है, इसको भी हम व्हिप कर लेंगे। तो ये मैंने लिया इलेक्ट्रिक बीटर मशीन और इससे हम इसको व्हिप करेंगे और दो से तीन मिनट में व्हिप करते ही ये जो आपका क्रीम है एकदम से फ्लफी और बहुत ही शाइनी हो जाएगा। तो इसी तरह का हमें क्रीम चाहिए।
एकदम से क्रीमी क्रीमी आइसक्रीम बनाने के लिए। बस ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत नहीं है। और ये जो व्हिप क्रीम है ना, सौ रुपये की पैकेट आती है, उससे आप कई बार जो आइसक्रीम है ना बना सकते हो। और ये रेडीमेड आता है, इसमें कुछ भी मिलाने की ज़रूरत नहीं होती, शुगर वुगर सब कुछ मिला हुआ होता है, तो इसमें आपको किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं होती है मिलाने की। तो यहाँ पे मैंने व्हिप क्रीम को अच्छे से व्हिप कर लिया है, आप देख सकते हो ये फुल करके डबल हो जाता है। तो जैसे मैंने आधा कप लिया ना, तो ये एक कप से ज़्यादा हो जाता है व्हिप करने से। और आप इसको स्पून से भी व्हिप कर सकते हो, बिल्कुल से इसी तरह की कंसिस्टेंसी आ जाती है। और ये जो मैंगो का पल्प था ना, इसको मैंने थोड़ा ठंडा होने के लिए रख दिया था फ्रिज में। आधे घंटे के लमसम मैंने इसको ठंडा किया और इसके बाद इस क्रीम के अंदर इसको मिक्स कर लिया है अच्छे से। जो बचा हुआ पल्प है उसको भी डाल करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे। शुगर वुगर सब कुछ ऐड की हुई है और अब हमें इसमें कुछ भी ऐड नहीं करना है। बिल्कुल से हमारी आइसक्रीम एकदम से मज़ेदार जम करके तैयार होगी। तो आप देख सकते हो सारे क्रीम को और मैंगो का जो पल्प था उसको हमने मिक्स करके अच्छे से बीट कर लिया है और एकदम से क्रीमी क्रीमी टेक्सचर भी आ गया है। अब इसकी आप आइसक्रीम जमाइए, वो सो फैंटास्टिक। जब घर में इस तरह की आप जमा करके और खिलाएंगे ना तो बस। तो ये देखिए सारे जो मैंने कप्स लिए हैं, जो चाय वाले कप्स होते हैं ना, उन्हीं के अंदर मैं ये सब जमाने वाली हूँ ताकि बच्चों को कप पकड़ा दे <laughs> छुट्टी। तो इसी तरह से ये एक मैंने बड़ा बाउल लिया है जो आ, क्रीम का आता है, आइसक्रीम जिसके अंदर आती है, या फिर जो दही आ, आता है ना मार्केट के अंदर, लस्सी वाला दही वाला जो कप होता है, उनके भी आप यूज कर सकते हैं। और इस तरह से जो कागज़ वाले कप्स होते हैं ना, चाय वाले कॉफ़ी वाले, उनका भी आप यूज कर सकते हैं। इनके ऊपर हम दो दो चार चार पिस्ते से इसको गार्निशिंग कर देंगे और इनको कवर करके लगभग ओवरनाइट के लिए हम इसको फ्रिज में रख देंगे। तो इसी तरह से सारे जो कप्स हैं वो मैं भर लेती हूँ और इनको गार्निशिंग करके ऊपर से कवर करके फिर रख देते हैं फ्रिज के अंदर ओवरनाइट के लिए। ओवरनाइट के बाद हम इसे बाहर निकालेंगे तो आप देखेंगे कितनी मज़ेदार आइसक्रीम जम करके तैयार रही है। वाह, बच्चे तो इंतज़ार करें खाने के लिए। तो आप इसे ज़रूर बनाइएगा, रेसिपी बहुत ही अच्छी है और फैंटास्टिक बनती है। और मार्केट से तो कई गुना, ना कोई कलर ना कोई एसेंस, कुछ भी नहीं, नेचुरल जो आइसक्रीम है ना वो वाली है और इतनी बढ़िया बनती है एकदम आसान तरीके से। तो लीजिए सारी आइसक्रीम बन करके बिल्कुल रेडी है। एक पीस मैं आपको निकाल करके दिखाऊंगी कि इसको कैसे निकालें और आप इसको स्पून से सीधा ही खा सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो आप, मैं नाइफ़ से इसके थोड़े कॉर्नर्स को हल्का सा लूज कर लूँगी, बीच के अंदर नाइफ़ लगा करके इसको हम निकाल लेंगे, या फिर आप चाहे तो इस तरह से इसको तोड़ करके भी निकाला जा सकता है। तो मैंने जो कागज़ था ना उसको तोड़ दिया है। अब मैं इसका टेस्ट भी कर लेती हूँ कि खाने में कितनी लाजवाब है। वाह, सो सुपर फैंटास्टिक आइसक्रीम।
और चलिए अब इसको कांटे से थोड़ा सा तोड़ लेते हैं। बहुत ही अच्छी बनी है और डिलीशियस भी है। वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करना तो बनता ही है ना। तो चलिए आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। इंग्रेडिएंट्स के लिए कृपया डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लीजिएगा। Thank you.